हाय एवरीवन, सभी का स्वागत है Apni Kaksha में। आज के क्लास में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ a thing of beauty which is written by John Keats. बहुत ही ब्यूटीफुल पोम है और जॉन कीट्स ने इसको बहुत ब्यूटीफुली प्रेजेंट करा है आप लोगों के सामने। पोम को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स अवेलेबल हैं which is a one stop solution for you all. और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आप लोगों के Flamingo के चैप्टर्स, आपके विस्तास के चैप्टर्स, सारे के सारे चैप्टर्स आप लोग जैसे कि देख सकते हैं अवेलेबल हैं इस चैनल पर और उनके नोट्स भी अवेलेबल हैं उनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो प्लीज़ आप लोग इन सभी वीडियोस को देखें और अपने Boards के लिए प्रिपेयर करें। All the best everyone for the chapters. अब मैं आप लोगों को शुरुआत करूंगी हमारे पोएट के बारे में and then we will jump on to the detailed explanation of a poetry, right? Let's quickly learn about हमारे जॉन कीट्स के बारे में, who was born in the year 1795 and he died in the year 1821, right? It's also written here, it's also mentioned here. वो एक ब्रिटिश रोमांटिक पोएट थे, ठीक है। अब वैसे तो वो एक सर्जन थे, लेकिन उन्होंने अपने आप को डिवोट कर दिया था entirely as a poet. Okay, अब ये जो हमारी पोएट्री है वो कहाँ से ले गई, ली गई है? It is an excerpt which is taken from Endymion. Okay, ये जो हमारी पो-, पोम है ये एक एक्सर्प्ट है, कहाँ से ली गई है? एंडिमियन से लेकी ली गई है। और इसका बैकग्राउंड क्या है इस पोएट्री का? हमारे ये जो पोम है एक ग्रीक लेजेंड पर बेस्ड है। ओके, एक ग्रीक लेजेंड पर बेस्ड है जिसमें you know जो एंडिमियन थे, एंडिमियन थे, ओके, वो एक ब्यूटीफुल और यंग शेफर्ड थे, ठीक है। और कहाँ पर रहते थे? वो माउंट लेटमस पर रहते थे। He was a poet and who lived on Mount Latmus. और वो क्या करते हैं, उनको एक सपना आता है, ही ड्रीम्स ऑफ सिंथिया। सिंथिया कौन है? हमारी moon goddess. It's written here, mentioned here, vision of Cynthia the moon goddess. Okay, अब वो जो हमारे, हमारे एंडिमियन थे वो कहाँ जाते हैं? वो उनको ढूंढने, उनको सीक करने जाते हैं और and then he starts wandering. Okay, उनके पीछे भागते हैं, कहाँ कहाँ जाते हैं? फॉरेस्ट जाते हैं, down under the sea. So this is the background of this entire poem. और जब वो उस जंगल में, फॉरेस्ट में जाते हैं तो वो सारी चीज़ें अपने आसपास नोटिस करते हैं और फिर ये पोम लिखते हैं, a thing of beauty, right everyone. चलो, जो कि कहाँ से ली गई है? As I already told you, उनकी पोम एंडिमियन से ली गई है, ठीक है। चलो जल्दी से शुरुआत करेंगे हम लोग हमारी पोएट्री को। One by one I will read out the lines and then I will make you understand the entire poem. A thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness. Okay, so अब हमारे जो जॉन कीट्स हैं वो आपको बताने जा रहे हैं कि कोई भी चीज़, ठीक है, अ थिंग ऑफ ब्यूटी, जो भी चीज़ जिसमें जो ब्यूटी होती है ना, जिस भी चीज़ के बारे में वो इस पोम में बात करने वाले हैं, वो ना आपको हमेशा जॉय देगी, वो आपका सोर्स ऑफ जॉय रहेगा, आपको वो हमेशा खुशियाँ देगी, राइट। कोई भी चीज़ जो भी ब्यूटीफुल होती है ना, राइट, वो हमेशा जॉय देती है, हमको खुशियाँ देती है, हैप्पीनेस देती है। वो एटर्नल सोर्स ऑफ हैप्पीनेस होता है, जो भी हमारी ब्यूटी होती है, उसकी जो लवलीनेस होती है ना, वो हमेशा इंक्रीज करती है और वो कभी भी ना ज़ीरो तक नहीं पहुंचती, वो कभी ख़त्म नहीं होती है। बट वो जो हैप्पीनेस, वो एटर्नल जॉय जो होता है वो हमेशा इंक्रीज करता है। उसकी जो लवलीनेस है वो क्या है, वो हमेशा इंक्रीज करेगी। But will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing, right? अब यहाँ पर बेटा बावर मतलब क्या होता है, मतलब कि ट्री के नीचे जो शेडी प्लेस होती है ना, ओके, वहां पर, okay, so that is bower. अब जो हमारे जो कीट्स हैं आपको ये समझाना चाह रहे हैं कि फॉर एग्जाम्पल आप ये सोचो कि गर्मी का टाइम है, ठीक है, हॉट सीजन है। जब हॉट सीजन होता है और जब हम किसी रास्ते पर होते हैं और कोई बड़ा सा पेड़ हो और वहाँ पर हमको कोई शेडी प्लेस मिल जाए, किसी पेड़ के नीचे कोई शेडी प्लेस मिल जाए, तो हमें सुकून की नींद आती है वहाँ पर, राइट। तो वो वही कह रहे हैं, a bower quiet for us, वहाँ पे कितनी शांति मिलती है हमको, वहाँ पर हमको नींद आ जाती है और वो नींद भी बहुत प्यारी नींद आती है, which is full of sweet dreams. तुम्हारी हेल्थ अच्छी रहती है and you breathe quietly, right everyone. So वो कह रहे हैं कि a bower which is quiet for us, right, वो भी एक ब्यूटी है। वाई? क्योंकि वहाँ पर you are able to sleep, right, तुम ड्रीम्स देख पा रहे हो, क्वाइट ब्रीदिंग हो रही है, your health is also good, right. So वो मेंशन कर रहे हैं the beauty which will always increase its beauty, which will never you know pass into nothingness. Therefore और and every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth. So what they are trying to say, हमारे जो कीट्स हैं वो ये कहना चाह रहे हैं कि इसलिए ना हर सुबह ऑन एवरी मोरो हम क्या करते हैं, रेथिंग मतलब, रेथिंग मतलब क्या होता है बेटा, मेकिंग, ओके। सो वो कहते हैं कि हर सुबह ना हम लोग क्या कर रहे हैं, आपके मदर्स, आपके पेरेंट्स या फिर घर में कोई भी मंदिर में माला चढ़ाते हैं भगवान जी को, राइट। तो वही माला जो होती है ना, वो कह रहे हैं कि ना वो जो ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं ना, ओके, वो ना हमको इस अर्थ से अटैच करके रखती हैं, राइट। सो इसलिए हर सुबह जैसे हम लोग भगवान को माला चढ़ाते हैं और वो माला जो हम गार्डन से या कहीं से भी उठाकर लाते हैं, वो हमको किससे कनेक्ट करती है, वो हमको कनेक्ट करती है हमारे binders to the earth. Spite of despondence, okay, sadness, of the inhuman dearth, of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways. Okay, अब वो कह रहे हैं इन सब चीज़ों के बावजूद, ठीक है, अगर तुम सैड हो, तुम्हारी लाइफ बहुत ग्लूमी है, बहुत सैडनेस है तुम्हारी लाइफ में, राइट, तुम बहुत दुखी हो, ओके, बट ये जितने भी तुम बहुत ग्लूमी डेज हैं, बहुत डिप्रेशन के डेज हैं, ठीक है, बट ये जो हमारा जो नेचर है ना, जो हमको अर्थ से बाइंड करता है ना, हमको कनेक्ट करता है ना, वो जो ब्यूटी है वो हमको खुशियाँ लाता है।
which becomes our source of happiness, right everyone? Of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching, yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. Now, John Keats here, who is a romantic poet, and romantic poet doesn't mean कि वो, uh, love birds, couples के बारे में बात करते हैं। Romantic poets का एक एरा था जब वो नेचर के बारे में बात करते थे, right? When they love nature, तो रोमांटिक पोएट्स एक टर्म है जिन लोगों को बहुत ज़्यादा अटैचमेंट थी नेचर से और नेचर के बारे में लिखते थे। And here in this poem, as you can see, वो नेचर को आपको कितने ब्यूटीफुली एक्सप्लेन कर रहे हैं कि all the things present around you has its own beauty which will always increase its loveliness and will never pass into nothingness. Basically, uh, beauty is a source of happiness. Made for our searching, yes, and तो वो जितने भी unhealthy, over darkened, bad days, sad days, but you know, जो हमें ब्यूटी मिलती है ना नेचर से, राइट, वो हमारे जितने भी डार्क स्पिरिट्स होती है ना, वो हमारी ब्यूटी को, डार्क ब्यूटी जो है हमारी डार्क स्पिरिट को हटा देती है, राइट। जब हम ढूंढते हैं वो ब्यूटी, और इन सब चीज़ों के बावजूद जो हमारी ब्यूटी है ना, वो हमारे सभी डार्क स्पिरिट्स को मूव अवे कर देती है, भगा देती है। क्लियर हुआ इतना? चलो आगे बढ़ते हैं। Such the sun, the moon, trees old and young sprouting a shady boon. ठीक है, अब इस दो लाइनों में वो अब पता है हमें कीट्स क्या हमारी और ब्यूटीफुल चीज़ों को याद दिलवा रहे हैं, जैसे कि सन, जैसे कि मून, जैसे कि ओल्ड ट्रीज, जैसे कि young trees, sprouting a shady boon. Basically sprouting a shady boon का मतलब होता है कि ना वो एक आपके लिए ब्लेसिंग है बच्चा, ठीक है। ये सभी चीज़ें of course sun, moon, trees, old और young, they are blessing to us. You all know, हम सिंस थर्ड क्लास हम लोग क्या पढ़ते आ रहे हैं, यूजेस ऑफ ट्रीज। ये हैं, ये सन मून ट्रीज हैं तो हम जिंदा हैं, राइट। ट्रीज ही नहीं होंगे तो क्या आप लोग जी पाओगे, सांस ले पाओगे? नहीं ले पाओगे ना। नहीं सन होगा तो क्या रोशनी मिल पाएगी? Got it? So these are the things which are a blessing to us. ये हम लोगों के लिए एक ब्लेसिंग है एंड which is you know बहुत ब्यूटीफुल है ये ये कहीं आपको नहीं मिलेगी। If you'll go to some market, to a shop and you'll ask for a sun, you'll not get it. It is a blessing that God has granted us, right? For simple sheep and such are daffodils. Now you know, अब उन्होंने इतनी बड़ी-बड़ी ब्लेसिंग्स भी ऐड करा दी हमारे कीट्स ने। उसके बाद अब शीप को भी, अब उन्होंने एनिमल्स को भी काउंट कराया कि not just the human around us, not just the trees, plants, you know, not just the sun, moon, but all, you know, these sheep, animals also, flowers also. So sheep and such are daffodils, all these things are beautiful.
With the green world now, green world you know jungle, forest, अब उन्होंने फॉरेस्ट को भी ऐड करा है। So basically can you understand, इन कुछ पैराग्राफ्स में उन्होंने एंटायर चीज़ों को, सभी चीज़ों को, उनकी ब्यूटी आप लोगों को एक्सप्लेन कर दी है। नाउ अब उन्होंने फॉरेस्ट भी ऐड कर दिया है, with the green world they live in. Okay, अब ये जो शीप हैं, ये जो डेफोडिल्स हैं, ये जो फ्लावर्स हैं, ये कहाँ रहते हैं? फॉरेस्ट में, right. For the with the green world they live in and clear rills, basically जो हमारी स्ट्रीम्स होती हैं, रिवर्स होती हैं, राइट, ये सभी हमको फॉरेस्ट में मिलती है, राइट। उनकी ब्यूटिफिकेशन बता रहे हैं, एक्सप्लेन कर रहे हैं, आपको इमेजिन करवा रहे हैं चीज़ों को। That for themselves a cooling covert make against the hot season the mid forest break. Now Keats अब आपको ये समझाना चाह रहे हैं कि अब आप you know forest में जाते हो तो वहाँ पर अब कोवर्ट का मतलब क्या होता है, you know long bushes, बड़ी बड़ी जो बुशेस होती है, अगर आप लोगों ने पिक्चर्स में देखी होगी, फॉरेस्ट में कभी विजिट नहीं करा, पिक्चर्स में देखा होगा जहाँ पर एनिमल्स या फिर एलिफेंट्स वगैरह, टाइगर्स वगैरह पानी पीने जाते हैं, उसके आसपास लॉन्ग बड़ी बड़ी बुशेस होती हैं, राइट। तो वहाँ पर आपने अक्सर देखा होगा कि वो लोग वहीं पर आ, क्या करते हैं, जब गर्मी होती है वहाँ पर बैठ जाते हैं। क्यों बैठते हैं? क्योंकि ना उनको वहाँ पर थोड़ी ठंडक मिलती है, और आप भी ये जानते हैं कि जहाँ पर स्ट्रीम्स, रिवर्स होती है उसके आसपास थोड़ी ठंडक रहती है, और वो जो एनिमल्स होते हैं उन लॉन्ग बुशेस के वहाँ पर छुप जाते हैं, right. So that's what they are trying to explain in these two lines, that for themselves a cooling covert make against the hot season the mid forest break. बीचों बीच वो लोग वहाँ पर बैठते हैं उस गर्मी के टाइम पर। ओके, समझ आया? आगे बढ़ते हैं। This is the last paragraph. Rich with a sprinkling of fair musk rose blooms. Okay, so this is the line. इस लाइन का मतलब क्या है? अब वहाँ से और क्या खुशबू आती है? मस्क रोज, रोज की क्या ब्लूम, मतलब उसकी खुशबू आती है, जो ब्लूम हो रखा है, खिल रखा है, वो स्प्रिंकल कर रहा है और उसकी खुशबू महक रही है। और तो और वो कह रहे हैं अभी तक ना पूरे एंटायर पोम में उन्होंने लिविंग थिंग्स, लिविंग बीइंग्स के बारे में बात करी है। Now in the next line you will see कि वो डेथ में भी ब्यूटी बता रहे हैं। And such too is the grandeur of the dooms. यहाँ पर इस लाइन का मतलब है कि वो जो जिनकी डेथ हो गई है उसमें भी एक ब्यूटी है। जो हमारे सोल्जर्स जिन्होंने हमारे अपनी कंट्री के लिए लड़ाई करी है और उसमें उनकी डेथ हो गई है, right. We have imagined for the mighty dead. उन सभी सोल्जर्स uh, के लिए हमने जो इमेजिन करा है, आपको इमेजिन करवा रहे हैं, आपके दिमाग में एक पिक्चर बनवा रहे हैं कि हमने वो जो सभी लवली टेल सुनी है या फिर पढ़ी है उन सोल्जर्स के बारे में, उसमें भी एक ब्यूटी है। An endless fountain of immortal drink. Now immortal is something that never ends, that never dies, right? So now they're talking about the fountain. वो जो आ, एक इमोर्टल ड्रिंक के बारे में बात कर रहे हैं, वो ड्रिंक जो कभी खत्म नहीं हो सकती, it is an endless fountain. Okay.
वो डायरेक्ट, वो जो ब्यूटी है, ठीक है, ये एक एंडलेस फाउंटेन की तरह है which is never going to end, और वो डायरेक्टली कहाँ से आ रही है? हमारे हेवन से, हमारे स्वर्ग से आ रही है। Pouring on to us from the heaven spring. हमें गॉड पोर कर रहे हैं वो हमारा immortal drink which is endless, which can never end. कहाँ से डायरेक्ट आ रहा है? हमारे स्वर्ग, हमारे हेवन से आ रहा है। All these beauties, okay, all the things that has beauty, its loveliness will never decrease. In spite of it, it will always increase, right? Which will give you an eternal source of happiness, joy, right everyone? इस चैप्टर में आप लोगों को, अ, समझ आया होगा ये पूरा टाइटल जो हमारा अ थिंग ऑफ ब्यूटी रखा गया है, क्यों रखा गया है, इसीलिए बिकॉज हमारे जॉन कीट्स ने बहुत ब्यूटीफुली सभी एलिमेंट्स को ऐड करा है, be it air, be it forest, be it flowers, be it sun, moon, be it daffodils, everything, okay, which in its, you know, all these things in itself, they are a beauty. So I hope आप लोगों को समझ आया होगा। नमस्कार everyone, thank you so much, bye bye, take care.